कमस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी भी फते की बरबादी का काउंटडाउन हुआ शुरू और जैस्मिन ने दिखाई अपनी हरकतें शुरू कर दी उसने अपनी हरकतें दिखानी तो अब आने लगा फते को हुस्सा जी हाँ देख लीजिए घर में इतना वखेडा करने वाली जैस्मिन की ये हरकत घरवालों के सामने ऐसे फते की बाहों में बाहें डाल कर घरवालों को ये बोल कर निकलती है खाना मत बनवाईएगा हमारे लिए हम बाहर से खा कर आएंगे सब को ये देखकर हैरानी बिल्कुल भी नहीं हुई क्योंकि सब जानते हैं जैस्मिन की हरकते सब ही को पता है कि जैस्मिन क्या कुछ करने वाली है फैर अब सुन लीजिए डिनर के दोरान क्या क्या हुआ फते और जैस्मिन के बीच वेल यहाँ पर बार बार जैस्मिन फते पर तानी मारती रहती है, कुछ-कुछ बोलती रहती है और इस बार तो उसने पूछा कि क्या तुम तेजो को मिस कर रहे हो क्या इसके बाद फते कहता है तुम बार बार ये तानी देते रहोगी तो मैं तेजो को जरूर मिस करूँगा क्योंकि वो ऐसी हरकते नहीं करती थी वो बचकानी हरकते बिल्कुल नहीं करती थी ये सुनकर हुस्से से लाल हो जाती है जैस्मिन आप चेहरे पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको बता दें कि फते बहुत अपसिट नजर आता है जैस्मिन की नहरकतू को देखकर वो बहुत परिशान नजर आता है और साथ ही जब से तेजो ने साइन किये हैं तलाक की पेपर्स तब से वो और भी ज़्यादा अपसिट हो गया है खर इसके बाद जब घर आता है तो तेजो का चहकता चहरा डांस देकर फते बहुत खोश हो जाता है और फिर वो तेजो और बाकी लोगों के साथ डांस करने लगता है इनफैक्ट सभी घरवालों के साथ वो मस्ती भरा डांस करता है ये देखकर जैस्मिन मन ही मन कुड़ती है क्योंकि वो तो बिल्कुल अकेली पड़ जाती है उसके साथ कोई कुछ भी डांस क्या बात तक करना पसंद नहीं करता वो अकेली यहाँ पर खड़ी ऐसे देखती रहती है आपको बता दें कि जब तेजों ने डिपोर्स में परसाइन किये थे तो फटे की हालत बहुत खराब हो गई थी वो तुरंद भात्रों में चला गया था और लगतार तेजों की चीज़ें याद करने लगा था तो वहीं पर तेजों ने भी दरवाजा बंद कर लिया था और र है कि कैसी बाते तुम करती हो घर का ऐसा महौल है और तुम ऐसी बाते कैसे कर सकती हो इसके बाद जैसमी कहती है तो मैं क्या करूं यहां पर सब ऐसे करते हैं तो मैं भी ऐसे करूं तुम बताओं मैं क्या करूं यह सारी बातें वो करती है फते से और फते यह सब सुनकर है र